फ्रेंड्स, लेटेस्ट इलेक्ट्रिक व्हीकल के जानकारी के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबाइए। नमस्कार दोस्तों, आज हम Benling Aura electric scooter का रिव्यू करने वाले हैं। ये एक हाई स्पीड स्कूटर है फ्रेंड्स, और इसको चलाने के लिए हमको लाइसेंस और रजिस्ट्रेशन का ज़रूरत है। काफ़ी शानदार लुक दिया गया है। इस स्कूटर में थ्री कलर्स अवेलेबल है फ्रेंड्स, जिसमें ब्लू, पर्पल और मैट ब्लैक कलर्स अवेलेबल है। जो भी लोग ये स्कूटर लेने के लिए इंटरेस्टेड है और इसका टेस्ट ड्राइव लेना चाहते हैं, आप Nand Systems शोरूम को कांटेक्ट कर सकते हैं फ्रेंड्स। इसका कंप्लीट एड्रेस डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। इस स्कूटर में टेन एम्पियर का चार्जर यूज़ किया गया है फ्रेंड्स, और ये है इसका रिमोट कीस। और स्कूटर में एंटी थेफ्ट अलार्म दिया गया है फ्रेंड्स। जब स्कूटर को मूव करने का कोशिश करते हैं उसका व्हील लॉक हो जाता है और अलार्म बजने लगता है फ्रेंड्स। और ये है स्कूटर का फ्रंट लुक। इसमें M R F tyres use किया गया है फ्रेंड्स। ये है 12inch tubeless Tyres और फ्रंट में डिस्क ब्रेक यूज़ किया गया है। ये है टेलीस्कोपिक सस्पेंशन। इसमें हैलोजन बल्ब्स यूज़ किया गया है इंडिकेटर के लिए। और ये है एलईडी हेडलाइट जो काफ़ी शानदार विजिबिलिटी प्रोवाइड करता है। इस स्कूटर का ground clearance 165 mm है फ्रेंड्स। और ये है स्कूटर का बैजिंग साइड में। ये है 2500 वाट BLDC motor जो वाटरप्रूफ है। और ये है ड्यूअल शॉक अब्जॉर्बर्स रेयर में। ये है पिलियन ग्रैब हैंडल और काफ़ी अच्छा सीट दिया गया है। चलिए अब इसका अंडर सीट चेक करेंगे। ये है इसका लिथियम आयन बैटरी और ये है एमसीबी स्विच।
ये है 72 volt 40 H lithium ion battery जो निकाल के भी चार्ज किया जा सकता है फ्रेंड्स। और ये थ्री टू फोर आवर्स में कम्प्लीटली चार्ज हो जाता है। और ये है इसका एक्सटर्नल चार्जिंग पॉइंट। इसको कवर भी दिया गया है जो बारिश के मौसम में प्रोटेक्ट करता है पानी को अंदर जाने से। और ये है इसका फ्रंट स्टोरेज प्लेस जिसमें गाड़ी के पेपर्स और मोबाइल फ़ोन लगा सकते हैं। ये है मोबाइल चार्जिंग यूएसबी और ये है फ्रंट स्टोरेज प्लेस और लगेज हुक। और ये है पुश स्टार्ट बटन फ्रेंड्स, जो नॉर्मल फोर व्हीलर में अपन देखते हैं, इसमें दिया गया है। ये है स्कूटर का डिजिटल डिस्प्ले फ्रेंड्स, जिसमें स्पीड, किलोमीटर और बैटरी स्टेटस बताता है। और ये पी Parking Assistance स्विच का इंडिकेशन है। इसमें फोर driving modes यूज़ किया गया है friends. First low speed, eco, sports और टर्बो मोड दिया गया है। ये है मोड चेंजिंग स्विच। इसका top speed 60 kilometre per hour है और ये फुल चार्ज में 120 किलोमीटर तक जा सकता है। पहले स्कूटर चलाने के लिए पार्क असिस्टेंस को ऑफ करना है फ्रेंड्स और मोड स्विच को चेंज करना है डिफरेंट मोड्स यूज़ करने के लिए। One two three four modes change होने के बाद फिर से वन मोड से साइक्लिक प्रोसेस में स्टार्ट हो जाता है फ्रेंड्स। ये है ब्रेक असिस्टेंस सिस्टम। जब गाड़ी की कुछ प्रॉब्लम है, ये गाड़ी 20 किलोमीटर्स की स्पीड से चलाया जा सकता है ये स्विच से। ये अच्छा डिस्प्ले प्रोवाइड करता है फ्रेंड नाइट ड्राइविंग में भी। और ये है सेंसर इंडिकेशंस फ्रेंड्स, जो मोटर कंट्रोलर और ओडोमीटर में दिया गया है। जब भी कुछ प्रॉब्लम है ये लाइट्स ब्लिंक होते हैं फ्रेंड्स, तो अपन को आसानी से समझ में आ जाता है कि इसमें प्रॉब्लम है। और ये है एलईडी हेडलाइट। स्कूटर का एक शोरूम कॉस्ट 93,200 है फ्रेंड्स। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।